आंद्र प्रदेश में आज टीडीपी के नित्रितु में एंडी की सरकार का शपत ग्रहन सम्हरों का आयोजन किया गया है टीडीपी प्रमुख एन चंद्रबावु नाईडू बुद्वार को चौथे कारिकाल के लिए मुख्यो मंत्री के रूप में शपत लेने वाले हैं उनके साथ शपत लेने वाले 24 नेताओं के नाम भी फाइनल हो गए हैं इसमें चंद्रबावु नाईडू के बेटे नारा लोकेश और जन सेना प्रमुख पवन कल्यान का नाम भी शामिल है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी केंद्रिय ग्रह मंत्री अमिज शहा और बीजपी अध्यक्ष जेपी नड़ा समित कई अन्यनेता भी शपत ग्रहन समारों का हिस्सा बनने जा रहे हैं दरसल ये शपत ग्रहन समारों अभी कुछी देर में 11 बचकर 27 मिनट पर विजवाड़ा में आउजी थोने जा रहा है नाइडू कैबिनेट में जाती समेकरण का ध्यान रखा गया है सबसे जादा जर्नल कैटेगरी से 13, OBC से 7, SC वर्ग से 2, ST वर्ग से 1 और 1 अलप संख्यक कुवर्ग से नाम शामिल है कुल 24 निताओं के नाम फाइनल हुए है जानकारी मिल रही है कि पवन कल्याण को उप मुख्यमंत्री पद के लिए पेशकश की गई है आंध्र प्रदेश विधान सभा में 176 सदस्यों की संख्या है ऐसे में कैबिनेट में मुख्यमंत्री समेट 26 मंत्री हो सकते हैं वहीं शपत ग्रहन समारों में शामिल होने के लिए प्रधान मंचिर नरेंद्र वोदी बुद्वार सुभा दिल्ली से गन्ना वरम एरपोर्ट के लिए रवाना हो चुके हैं पीए मोदी सुभ़ 11 बजे दोपहर 12 बचकर 30 मिनट पर होने वाले शपत ग्रहन समारों में हिस्सा लेंगे उसके बाद पीए मोदी दोपहर 12 बचकर 40 मिनट पर एरपोर्ट लोटेंगे और दोपहर 12 बचकर 45 मिनट पर भुबनेश्वर के लिए उडान भरेंगे वहाँ उडिशा में आयोजित शपत ग्रहन समारों में हिस्सा लेंगे पीए मोदी के अलावा समारों में ग्रह मंत्री अमित शहा, जेपी नडडा, नितिन गडगरी, राज मोहन नायडू, जीतन राम माजी जी, किशन रेड़ी, चुराग पास्वान, जैन चौधरी, एक शिन्दे, मोहन यादव सहित कई अन्यनेता शामिल हो रहे हैं